Hello dear students, इस वीडियो में हम lesson 2 जूट का सर्च के बारे में पढ़ेंगे इस कहानी में बच्चो एक गोनु जहाने अपनी समझदारी से, अपनी सूजबूज से, अपनी चत्राई से और हाजिर जवाबी से समस्या का समधान किस तरह से निकालता था गोनु जहान, उसके बारे में बताया है जीवन में बच्चो सफलता पाने के लिए, सकसेज होने के लिए हमें सूजबूज होना बहुत जरूरी है सूजबुज मतलब सही समय पर सही काम करना, हमें सही समय पर सही बातें बोलना, सही काम करना बहुत जरूरी होता है, तब ही हम किसी भी जीवन में आने वाली समस्या को सही तरह से हल कर पाते हैं। तो इस कहानी में बताया गया है कि किस तरह से गोनुजा अपने वागपटुता से, अपने बोलने से, अपने सुझबुच से समस्याओं को सॉल्व कर देते थे, हल कर देते थे, तो आईए लेसन पढ़ना स्टार्ट करते हैं, गोनुजा का एक लंगोटिया यार था, वे उनक दुख सुक्का साती था, उससे कभी मन मुटाओ भी नहीं हुआ था, लंगोटिया यार मतलब क्या होता है बच्चों, बच्पन का दोस्त, जिसे हम बेस्ट फ्रेंड बोलते हैं, तो गोनुजा का एक फास्ट फ्रेंड था, बच्पन का दोस्त था, वो उसके हर समय, उसके दुख में, सुक में, हर समय उसके सात रहता था, उससे कभी उसके जगड़ा भी नहीं हुआ था, मतलब मन मुटाओ मतलब कभी उनकी आपस में लड़ा ही नहीं हुई थी, तो एक दिन उसने गोनुजा से कहा, मित्र, सभी लोग तुमारा लोहा मानते हैं, लोहा मानते साधु को कोई ठग और बेइमान को इमानदार सिद कर देते हो, यह बात मेरी समझ में नहीं आती, तो गोनुजा ने बहुत ही सहज़भाव, सहज़भाव मतलब होती, शान्त तरीके से बोला, कि मैं किसी को एक नजर में ही पहचान जाता हूँ, कि आदमी अच्छा है या ब विचार बनाता है अपने दिमाग में कि कल्पना, इमेजिन करता है, उसकी परसनेलिटी को, उसके व्यक्तित्व को मानता है, उसी के स्वभाव अनुसार में निर्णव लेता हूँ, उसी के बिहवियर से वो इस बात को डिसाइड करता है, कि कोई परिस्थितिवश, कोई सि वो किसी व्यक्ति को देखकर ही यह समझ जाते हैं, कि वो किसी सिचुएशन में जूट बोल रहा है, या कभी-कभी कोई आदमी इतना गरीब होता है, कि उसके पास खाने के लिए भी पैसे नहीं होते, तो वो मजबूरी में चोड़ी करता है, तो फिर वो उसको एक मौका द हैता है, तो मैं उसे उद्गाटित करके ही दम लेता हूं, कि मतलब अगर कोई जिसे सादु मात्मा होते हैं, कुछ लोग सही होते हैं, क्या होते हैं, कि मकार होते हैं, पाखंडी होते हैं, दूसरे को लूटने के लिए ऐसा करते हैं, तो उनको वो सामने, उनका भेद खुल अजीज मतलब जो बहुत प्यारा होता है इसलिए तुम्हारे बारे में धारना क्या बनानी है उसने जोड़ देते हुए कहा कि फिर भी गोनुजा ने चिंता प्रकट करते हुए कहा कि अब मुझे शंका हो रही है मतलब शंका मतलब शंक हो रहा है कि हमारी दोस्ती कहीं कि तो ठीक है मैं सोच रहा हूँ गॉनुजा ने भूती सहचता से बोला मतलब हुछी पॉलैइटी ली बोला नम्रता के साथ बोला की तो ठीक है वह दोस्त अक्सर गॉनुजा से ψही प्रशन कर देता और गॉनुजा यही कह कर टाल देते कि मैं अपने कामों में लगा रहा हूं समय आने पर बता दूंगा मतलब गोनुजा उसके बारे में अपनी राय नहीं बता देते तब तक तुम मुझे मिट्टी के 1000 सिक्के दे सकते हो अभी 500 ही चाहिए और शेश बाद में दे देना तो गोनुजा कहते थे अपने दोस्ते कि तुम मुझे मिट्टी के 1000 सिक्के देने के लिए उससे पूछते हैं मित्र ने पहले तो बात टाल नी चाहिए उसके दोस्ते ने लेकिन किन्तु काम बढ़ा नहीं था और गोनुजा जैसा प्रम बतिर इतना अच्छा दोस्त जाने कैसे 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 सवांग भड़ता रहता है मतलब ड्रामे करता रहता है इसलिए उसने हऊ कर दी कि दे देगा कि उसके दोस्त इतना अच्छा नामी है तो मित्र शीघरी इसका दोस्त ने पांच्सो तुम सभे सब दिन नलायक ही रहे تुम भी सब दिन नलायक ही रहे इतने शिक्कें दे रहो तो आकर्षक वठ्वे में दो उसे सुझाला है कि ऐससे पर्स दोस्तों को देखकर उठते बैठते याद है ना 500 सिक्के बाकी हैं ऐसा किसी भी किसी भी अपने दोस्तों में बैटा था उनके सामने जब उठता था तो वह याद दिला देता था कि 500 सिक्के बाकी हैं मित्र भी कभी हसकर तो कभी खीजते हुए कह देता हां हां रोज क्या गुलाई गड़माने लोग मतलब जो उस गाओं के सम्मानेत वेक्ति थे वो लोग आए उस सभा में तो गोनु जहाने अपनी फरियाद की अपनी बात रखी कि यह मेरा लंगोटिया यार है मतलब मेरा बच्पन का दोस्त है इसने शीगर लोटाने की शर्त पर यह छे महिने प अब वो दोस्त अपने उपर आरोप को लगे वे देखकर चौकते वे बोलता है मित्र यह क्या बख रहे हो मतलब क्या बोल रहे हो यह भी कोई पंचायत में कहने की बात है तुम्हारा सिर्त तो नहीं फिर गया गोनु जहाने जुंजलाते वे बोला तो मैं क्या करूं और को भाई बंधों आप लोग जानते ही हैं कि इससे जब-जब मेरी मुलाकात हुई तब-तब मैं तगादा करता रहा हूं कि मतलब उसको याद दिलाता रहा है तो यह सुनकर कुछ लोग चुप रहे हैं और कुछ ने हां में हां मिला कर उसकी बात को समर्थन किया फिर तो वे दोस्त गोनुजा को बेइमान, ठक, धूर इत्यादी बुरे-बुरे शब्दों से बोलने लगा और अचंबित होते हुए पूछा कब मैंने तुम से सिक्के लिए और कब लोटाए भी एकदम साफ मुकर गया मतलब कि उसने सिक्के लिए और नहीं दिये इस बात को वो नही मन रहा था तो गोनुजा ने अपने थेले से वही सुन दर सा ब 답वा निकाला उसीने दोस्त ने मिट्टी के सिक्के दिये थे उसी थे अपन्चो को यह बट्वा किसका है उसने बी इह चक कहा है तो मेरा ही पर इसमें मैंने मिट्टी के सिक्के दिये थे तो गोनुजा ने उपहासात्मक मुद्रा में कहा उपहासात्मक मतलब मजाक के सेंस में कहा लीजिए मेरी मती मारी गई है मेरी मती मतलब बुद्धी बुद्धी मारी गई है बुद्धी खराब हो गई है यब मैं करेंगे इसलिए जितना जलदी हो इनके बाकी के शिक के वापिस कर दे नहीं तो सूथ समेथ लोटाने पड़ेंगे तो शुब्ध और उने के बावजूद मतलब गुस्द आने के वावजूद सिख्के वापिस करने पड़े बदनामी और बेज़ती हुई वह अलग से उस दि नाम सुनकर भी वह भड़क उठता था बहुत जादा उसको गुस्सा आजाता था तो दोस्त की किराने की दुकान थी किराने मतलब जनरल स्टोर था कुछ ही दिनों बाद दुकान के आहाते में गणमान्य लोगों को पहुंचते देख उसे उच्छुपता हुई मतलब दुका मतलब उसको शक हो गया कि मकार को फिर क्या खुराफात सुजी पर वे गाओं के मतबर व्यक्तियों को भगाए तो भगाए कैसे गोनुजा भी उपस्तित हुए उन्हें देखते ही वे दोस्त दुकान छोड़कर बाहर जाने लगा गोनुजा ने अपने पुराने लंगोटि और असली सिक्कों के दोनों बटवे निकाल कर बीच में रख कर कहा पंच परमिश्वर मेरे इस अजीज दोस्त को मतलब मेरे प्यारे दोस्त को यह जानने की दिली ख्वाइश थी मतलब बहुत ही उसको मन से इच्छा थी कि मैं सच को जूट और जूट को सच में कैसे बदल लेकर दोस्ती को दुश्मनी में बदलना पड़ा मतलब जूट को जूट बोलकर मुझे अपनी जो हमारी दोस्ती थी उसे दुश्मनी में बदलना यह सिक्के मैं चुपचाप भी वापस कर सकता था लेकिन सभी के सामने यह जलील हुआ था मतलब इसकी बेह जती हुई ती इसलिए आप लोगों के सामने ही मैंने इसको लोटाना सही समझा और फिर मित्र की पीट पर धौल जमाते हुए कहा मतलब पीट थपतपाते हुए बोला अब तो मुझे समझने में देड़ना लगीगी कि मतलब अब तो मुझे नहीं समझना पड़ेगा कि क्या मेरा दोस्ति मत अच्चो इस तरह से हमने देखा कि इस कहानी में गोनु जहाने किस तरह से अपनी तरक शक्ती और अपनी सूझभूज से किस तरह से उसने समझ्या का हल किया